तो ये है Redmi 12 5G। पिछले सात दिन से इस फ़ोन को मैं टेस्ट कर रहा हूँ और ये फ़ोन आप बारह हज़ार रुपये में अमेज़न से खरीद सकते हैं। बट क्या आपको खरीदना चाहिए? देखो, इस फ़ोन को टेस्ट करते वक्त ये ज़रूर फील हुआ कि पुराना वाला जो Redmi है, वैल्यू फॉर मनी वाले जो फ़ोन बनाता था, वैसा ये फ़ोन है। लेकिन डेफिनेटली ये फ़ोन भी कुछ कमियाँ लेके आता है जो एकदम इस वीडियो में आपको क्लियर बता दूंगा। होप आप लोग को वीडियो अच्छी लगे। पहली बार इस चैनल पर हो तो मेरा नाम है प्रभ विर्क, प्लीज़ सब्सक्राइब करना अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है। देखो, इस फ़ोन को टेस्ट करते वक्त ये जरूर फील हुआ कि ये फ़ोन प्रीमियम है, इन हैंड फीलिंग इस फ़ोन की बहुत अच्छी है। बारह हज़ार के अंदर फाइव जी फ़ोन जरूर है, लेकिन पीछे से ये ग्लास बैक लेके आता है और हाथ में जब इसे पकड़ते हो ना तो ये फ़ोन महंगा फील आपको होता है। ग्लास बैक भी आपको एक मैट फिनिश काइंड ऑफ लेके आता है, तो ये फ़ोन गंदा नहीं होता। वैसे साइड से भी देखते हो तो यहाँ पे आपको फ्लैट एजेस मिलते हैं, तो एक बॉक्सी डिजाइन है। वैसे फ्लैट एजेस भी आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर मिल रहा है जो कि हर बार काम कर रहा है, लेकिन थोड़ा सा स्लो मुझे जरूर फील हुआ। खैर, यही ग्लास बैक थोड़ी सी बिल्ड में कंफ्यूजन करता है, कौन सा ग्लास बैक है, कौन सी प्रोटेक्शन यूज किया, इसका कोई एग्जैक्ट आइडिया नहीं है। तो आपको बॉक्स में जो अच्छी क्वालिटी का एक कवर मिलता है वो मैट फिनिश लेके आता है एंड उसको आप जरूर यूज करना, क्योंकि ग्लास पीछे है, कौन सी प्रोटेक्शन है पता नहीं है, गिरेगा तो टूट सकता है। लेकिन एक चीज़ एकदम क्लियर है कि डिस्प्ले में कौन सी प्रोटेक्शन यूज़ किया है। डिस्प्ले में आपको एक गोरिल्ला ग्लास थ्री की प्रोटेक्शन मिलती है और अच्छी बात यह भी है कि एक पंच होल वाली full H D plus L C D display है। हाँ, काफ़ी लोग बोलेंगे कि एमोलेड क्यों नहीं थी, तो आप पंद्रह हज़ार के नीचे बिना ऑफर के अगर कोई फ़ोन ढूंढोगे जो फाइव जी के साथ आपको एमोलेड डिस्प्ले दे रहा हो तो आपको ऐसा कोई फ़ोन मिलेगा नहीं। तो हाँ, जो कॉम्पिटिशन कर रहा है वैसा ही ये फ़ोन कर रहे हैं। काफ़ी ब्रांड तो एलसीडी के साथ आपको पंद्रह हज़ार के नीचे नॉच भी दे रहे हैं, यहाँ पे एटलीस्ट आपको पंच होल मिलती है और कलर्स वगैरह और क्वालिटीज डिस्प्ले की आपको पसंद आएगी। देखो, स्नैपड्रैगन फोर जेन टू में एक कमी जरूर है कि टेन एटी पी से ऊपर वीडियो नहीं चलती यूट्यूब पे, लेकिन आपको डिटेल्स वगैरह में और कलर्स वगैरह में कोई इशू नहीं आएगा, कंटेंट देखने में आपको मजा आता है। वैसे ये एलसीडी डिस्प्ले नाइन्टी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट भी लेके आती है और टच रिस्पॉन्स वगैरह भी अच्छा है। और नेटफ्लिक्स वगैरह अमेजोन वगैरह देखते हो यहाँ पे वाइड वन एल वन का भी आपको सपोर्ट मिलता है। एक कमी मुझे जरूर फील हुई, वैसे तो फाइव फिफ्टी निट्स की ब्राइटनेस कहा गया है, लेकिन आउटडोर में जब मैं कैमरा टेस्ट कर रहा था ना, इसकी डिस्प्ले बहुत ही कम विजिबल होती है। छाया वगैरह में आउटडोर में यूज करोगे तो कर पाओगे, डायरेक्ट सनलाइट में ये इशू है, वरना इसके अलावा जो प्राइस के हिसाब से जो डिस्प्ले मिल रही है वैसी आपको डिस्प्ले मिलती है और एक पंचुअल वाली डिस्प्ले मिलती है। वैसे साउंड क्वालिटी के अंदर भी इन लोगों ने सही काम किया है। देखो, कंपटीशन के अंदर भी आपको सिंगल ही स्पीकर मिल रहा है, यहाँ पे भी सिंगल स्पीकर है बॉटम में, टॉप पे आपको हेडफोन जैक मिलता है। दोनों की क्वालिटी आपको अच्छी मिलती है। हेडफोन जैक की तो लाउडनेस अच्छी है, स्पीकर की लाउडनेस थोड़ी और बेटर हो सकती थी, लेकिन प्राइस के हिसाब से जैसा आपको मिल रहा है वैसा ही यहाँ पे दिया गया है। लेकिन हाँ, सॉफ्टवेयर के अंदर आपको कुछ चीज़ों का ध्यान देना है। पहले तो देखो, ये फोन चल रहा है लेटेस्ट एंड्रॉइड वर्जन पे जो है एंड्रॉइड थर्टीन। यहाँ पे आपको दो मेजर अपडेट मिलेंगे। अब जो चीज़ों का ध्यान देना है वो है कि यहाँ पे आपको काफी ब्लोटवेयर मिलता है, काफी उल्टे सीधे ऐप्स मिलते हैं जिन्हें आपको अनइंस्टॉल करना पड़ेगा। मोस्टली सारे ऐप्स ना अनइंस्टॉल हो जाते हैं, तो ये टेंशन की बात नहीं है। वैसे यहाँ पे एनिमेशंस भी आपको नहीं मिलते। एटलीस्ट जो मैं बेस वेरिएंट यूज कर रहा हूँ उसके अंदर कोई ऐप ओपनिंग और ऐप क्लोजिंग के एनिमेशन नहीं है, इसकी वजह से उतनी स्मूथनेस आपको फील नहीं होती।
और एक चीज़ और, यहाँ पे ड्यूल ऐप्स का फीचर नहीं मिल रहा है। मैंने सर्च किया सेटिंग्स पे जाके, ड्यूल ऐप्स का ऑप्शन तो दिख रहा है, सेलेक्ट कर रहा हूँ तो कहीं और ही लेके चले जाता है। तो I think ये बग है, फिक्स हो जाएगा फ्यूचर में, बट फिलहाल जब मैं वीडियो बना रहा हूँ आपको ड्यूल ऐप्स का सपोर्ट नहीं मिलता। बट अच्छी बात यह है कि ऐप्स को आप हाइड कर सकते हो, ऐप्स को लॉक कर सकते हो। और ये भी अच्छी बात है कि यहाँ पे MIUI का डायलर दिया है, तो आप चुपके से Call Recording भी कर सकते हो और ऑटो Call Recording भी कर सकते हो। तो हाँ, यही चीज़ आपको Software के अंदर एटलीस्ट अच्छी मिलती है। लेकिन हाँ, ड्यूल ऐप्स का फीचर और आपको ऐप के एनिमेशंस नहीं मिलते, वो थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है। खैर परफॉर्मेंस के अंदर यहाँ पे थोड़ी सी कंफ्यूजन है। स्नैपड्रैगन का फोर जेन टू प्रोसेसर है और U F S two point two की स्टोरेज है। मैं यहाँ पे बेस वेरिएंट यूज कर रहा हूँ जिसमें आपको चार जी बी रैम मिलती है। एंड सच बताऊँ, ये फोन नहीं अटक रहा है भाई, नॉर्मल टास्क में ये परफॉर्मेंस बहुत अच्छी कर रहा है, इवन बेस वेरिएंट के साथ भी। आपको मैं रैम मैनेजमेंट दिखाता हूँ एंड चार जी बी के साथ भी ये सारे ऐप जो है रैम में रख लेता है, तो ये चीज अच्छी है इस फोन की। एंड आपको नॉर्मल टास्क में दिक्कत आएगी नहीं। तो हाँ, ये फोन आपके एटलीस्ट दो साल अगर आप बेस वेरिएंट भी लेते हो तो नॉर्मल टास्क में दिक्कत देगा नहीं। अगर आपको दो साल से ज़्यादा यूज़ करना है एंड आपको नॉर्मल टास्क भी करने हैं, फिर भी आपको फिर छह जी बी रैम वाला वेरिएंट लेना पड़ेगा। खैर यहाँ पे गेमिंग अगर करते हो तो वो इतनी कॉन्स्टेंट मुझे फील नहीं हुई। यहाँ पे वैसे तो bgmi के अंदर स्मूथ प्लस अल्ट्रा का सपोर्ट है एंड यहाँ पे भी मुझे टीडीएम जो नॉर्मल मैच होता है यहाँ पे ज़्यादा फ्रेम ड्रॉप नहीं मिलते, लेकिन यहाँ पे भी हल्का हल्का सा फ्रेम ड्रॉप मिला मुझे, तो उतनी कॉन्स्टेंट नहीं है, कैजुअल सी डिसेंट सी आप गेमिंग कर सकते हो। अगर हाँ आप जायरो प्लेयर हो तो वो थोड़ा सा आपको दिक्कत देगा, जायरो के अंदर आपको काफ़ी डिले मिलता है, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। लेकिन एक चीज़ अच्छी है कि जो भी प्रोसेसर इस फोन में यूज़ किया है उसके थर्मल्स बहुत ही कमाल के हैं। मैंने लगातार तीन बार इस पर थ्रोटल टेस्ट किया एंड ऐसा ग्राफ सरप्राइजिंगली किसी भी फ़ोन का अभी तक मैंने जो टेस्ट किए थे ऐसा नहीं आया है। जीरो परसेंट थ्रोटलिंग बाई तीनों टेस्ट में लगातार। इसका मतलब क्या है, जितनी इसकी परफॉर्मेंस है लगातार वो ये मेंटेन रखेगा और एक पीक परफॉर्मेंस एटलीस्ट जितनी भी है वो ये मेंटेन रखता है। तो ये मामले में ये फोन अच्छा है और इस फोन के थर्मल्स भी कमाल के हैं। वैसे वीडियो भी आपको कमाल की लग रही है अभी तक तो प्लीज लाइक एंड शेयर कर देना, इससे वीडियो चलेगी, चैनल चलेगा, हम भी चल जाएंगे, आप भी चल जाओगे। खैर अब कैमरे की बात करते हैं, ये इंपॉर्टेंट है। तो पीछे एक ही कैमरा मिलता है, फिफ्टी एम पी का जो है मेन कैमरा है। इसे आप दिन में यूज करते हो तो आपको स्किन टोन्स और डिटेल्स अच्छी मिलती हैं, जूम करके देखोगे डिटेल्स अच्छी खासी हैं, कलर्स भी आपको अच्छे मिलते हैं। लेकिन यहाँ पे एच डी आर की थोड़ी सी दिक्कत है, मोस्टली स्काई कोई अच्छी तरीके से कंट्रोल नहीं करता, यही एक दिक्कत है जो आपको लाइट कंट्रोल में मिलेगी। कई बार इमेजेस को ये बहुत ज़्यादा डार्क कर देता है और कई बार बैकग्राउंड को ये बहुत ज़्यादा ब्राइट कर देता है, ये लाइट कंट्रोल में थोड़ी सी दिक्कत है। लेकिन हाँ, दिन में एटलीस्ट आपको यूज़ करने वाली फोटोज मिलती हैं, रात में ऐसा नहीं होता। रात में अजीब सा ही काम कर रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा आपको नॉइज़ मिलती है, बिल्कुल भी क्लियरिटी नहीं है, बिल्कुल भी आपको डिटेल नहीं मिलती है। एंड हाँ, रात में इस कैमरे को आप बिल्कुल भी यूज़ नहीं कर सकते। वैसे बैक कैमरे से आप ten eighty P thirty F P S पे वीडियो बना सकते हो। और एक चीज़ देख के अच्छा लगा कि हाँ भाई ten eighty P thirty F P S में डिसेंट सी आपको स्टेबिलिटी तो मिल जाती है, तो उसे आप यूज़ कर सकते हो। खैर सामने सेल्फी कैमरा आपको एट एम पी का मिलता है, जिसे आप दिन में यूज़ करते हो तो दिन में तो एटलीस्ट वो यूजेबल है, स्किन टोन्स अच्छे आ रहे हैं, कलर्स यहाँ पे भी अच्छे आ रहे हैं, लाइट कंट्रोल में थोड़ा सा ये भी ऊपर नीचे करता है, बट ओवरऑल हाँ इसे यूज़ कर सकते हो। दिन में आपको यूज़ करने वाली थोड़ी बहुत डिटेल के साथ आपको फोटोज मिल जाती है, लेकिन रात के अंदर थोड़ा सा उल्टा है। यहाँ पे नाइट मोड भी नहीं दिया है सेल्फी कैमरे के अंदर एंड इसकी वजह से काफी डार्क इमेजेस आती हैं, डिटेल्स नहीं है, क्लियरिटी नहीं है। और इससे भी वीडियो बनाते हो तो ten eighty P thirty F P S पे वीडियो बनती है, वहाँ पे भी आपको डिसेंट सी स्टेबिलिटी मिल जाती है।
देखो यहाँ पे सारी फोटोज़ मैंने गूगल ड्राइव में सेव कर दी, आप खुद जाके भी देख सकते हो। एंड हाँ, ये कैमरा आप रात में यूज़ नहीं कर सकते, लेकिन बारह हज़ार के हिसाब से देखा जाए, फाइव जी के हिसाब से देखा जाए तो चल सकता है। लेकिन इस चीज़ का आपको जरूर ध्यान रखना है कि आप अगर इस फोन को लेते हो तो रात में इसका कैमरा आप यूज़ नहीं कर सकते। खैर नेटवर्क के अंदर भी थोड़ा सा एक पंगा है। वैसे तो यहाँ पे फाइव जी बहुत ही मस्त चल रहा है, फाइव जी प्लस प्लस ये शो कर जाता है। और जब मैंने इस पर स्पीड टेस्ट किया था, स्पीड टेस्ट बहुत ही कमाल का आ रहा था, क्लोज टू सेवन हंड्रेड एमबीपीएस की स्पीड आ रही थी। तो हाँ, फाइव जी बहुत मस्त चल रहा है, बट फोर जी के साथ थोड़ा सा पंगा है। फोर जी प्लस ये फोन सपोर्ट करता है, बट आई थिंक एक बग है जो फिक्स हो जाएगा फ्यूचर में। बट फिलहाल इसकी वजह से काफ़ी दिक्कतें आई, क्योंकि कभी आ रहा है कभी जा रहा है, कभी आ रहा है कभी जा रहा है। तो ऐसी कई जगह पे मैं पहुंचा था जहां पे फाइव जी नहीं आता है, तो उसकी वजह से बहुत फ्लक्चुएशन हुई और मैं नेट यूज़ ही नहीं कर पाया। तो फिलहाल मुझे तो ये वियर्ड सा एक बग मिल रहा है फोर जी प्लस के साथ। अगर आपने फ़ोन ले लिया है एंड अगर कोई और फ़ोन लेने जा रहा है तो उसकी प्लीज़ हेल्प कर देना, कमेंट सेक्शन में बता देना कि आपको क्या ये नेटवर्क का जो फ्लक्चुएशन है मिल रहा है, बाकी लोगों को थोड़ा सा आइडिया मिल जाएगा। खैर यहाँ पे सिम स्लॉट ऐसा दिया है जहाँ पे आप दो सिम लगा सकते हो या एक सिम और एक एच डी कार्ड। इवन कनेक्टिविटी के लिए यहाँ पे आई आर सेंसर दिया है टॉप पे, तो इस फोन का आप रिमोट भी यूज़ कर सकते हो। काफ़ी लोग कंफ्यूज हैं इसकी कॉलिंग को लेके, क्योंकि यहाँ पे सिंगल ही माइक दिया है जो कि बॉटम में है, कोई भी ड्यूल माइक यहाँ पे नहीं दिए, ड्यूल माइक देने चाहिए थे। लेकिन हाँ, ऐसा सात दिनों में मुझे कॉलिंग में कोई इशू आया नहीं एंड आपको भी नहीं आने वाला। खैर पाँच हज़ार एम एच की जो बैटरी है वो यार बहुत ही कमाल की है। मैं आपको एक स्क्रीनशॉट दिखाता हूँ। सात घंटे का स्क्रीन ऑन टाइम मिला है मुझे मोबाइल डाटा के ऊपर, और यहाँ पे साइड में आपको मैं सारे ऐप्स दिखा देता हूँ जो जो मैंने यूज़ किए। गेमिंग भी मैंने की है, एक घंटा कैमरा भी यूज़ किया है, तो ये एक हैवी यूसेज है and battery life trust me बहुत ही कमाल की है। बट एक चीज़ आपको थोड़ी सी निराश करेगी इस बैटरी के अंदर। देखो पाँच हज़ार एम एच की आपको बैटरी जरूर मिल रही है और साथ में ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव वॉट का चार्जर बॉक्स के अंदर मिल रहा है, जो एटीन वॉट की स्पीड से इस फोन को चार्ज करता है और वो चार्ज करता है दो घंटे बीस मिनट के अंदर। अगर आप इस फोन को जीरो से हंड्रेड चार्ज करते हो तो काफ़ी ज़्यादा टाइम लगता है। एंड हाँ, इस फोन की चार्जिंग आपको थोड़ी सी स्लो मिलती है। अब आखिरी में क्या इस फोन को आपको लेना चाहिए? देखो सारे मैंने पॉजिटिव लिख दिए हैं, सारे मैंने नेगेटिव एक साइड में लिख दिए हैं। नेगेटिव के अंदर जो चीज़ों का आपको ध्यान रखना है वो है कि रात में इसका कैमरा आप यूज़ नहीं कर सकते। यहाँ पे आपको जायरो के अंदर डिले मिलने वाला है। करंटली फोर जी प्लस यहाँ पे कांस्टेंट नहीं है और यहाँ पे करंटली ड्यूल ऐप्स का सपोर्ट नहीं मिल रहा है। करंटली मैं इसलिए कह रहा हूँ कि ये दो चीज़ें जो आखिरी वाली आपको बताई हैं ये अपडेट के थ्रू फिक्स हो सकती हैं। तो यही टॉप टू इश्यूज का आपको ध्यान रखना है, वरना ओवरऑल देखा जाए ग्यारह बारह हज़ार रुपये में या स्पेशली इस फोन को आप ग्यारह हज़ार रुपये में ले लेते हो तो ये फोन काफ़ी वैल्यू फॉर मनी है अगर फाइव जी फोन के हिसाब से देखा जाए। अगर आप कैमरा ज़्यादा यूज़ नहीं करते, स्पेशली रात में आप ज़्यादा कैमरा यूज़ नहीं करते और आप जायरो प्लेयर नहीं हो, तो आपको इस फोन में ज़्यादा मेजर दिक्कत नहीं आती एंड ये फोन आपके लिए बना है। अगर जो भी नेगेटिव मैंने बताया इस फोन में वो आपको ज़्यादा दिक्कत दे रहे हैं तो आपके लिए फ़ोन नहीं बना है। होप आप लोगों को वीडियो पसंद आई हो। मैं ऐसी सिंपल वीडियोस बनाता हूँ जहाँ पे पॉजिटिव नेगेटिव एकदम क्लियर लिख देता हूँ ताकि आप आसानी से डिसीजन ले सको। तो ऐसी वीडियोस अगर आपको और देखनी है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल पे करना, लाइक एंड शेयर कर देना ये वीडियो को ताकि वीडियो ज़्यादा लोगों तक पहुंच पाए और वो सही डिसीजन ले सके। अगर आपका कोई सवाल रह गया तो कमेंट सेक्शन में पूछना। मिलते हैं आप लोग से अगली वीडियो में। Thanks for watching and love for all.